मोदी सरकार इस समय विपक्ष के निशाने पर है। संसद के मानसून सत्र में भले ही सरकार ने विपक्ष की मांगों पर ध्यान नहीं दिया, विपक्षी दल संसद में अपनी बात भले ही नहीं रख पाए, लेकिन सोशल मीडिया और सड़क पर विपक्षी नेताओं ने सरकार की गलत नीतियों को उजागर कर दिया और अब जनता को जागरूक करने के लिए Congress पार्टी ने एक नया प्लान बनाया है। अब Congress पार्टी मोदी सरकार की मोनेटाइजेशन स्कीम को लेकर पूरे देश में Press Conference कर केंद्र सरकार पर निशाना साधेगी, जिसकी शुरुआत आज से हो चुकी है। अभी कुछ दिनों पहले वित्त मंत्री Nirmala Sitharaman ने 6 लाख करोड़ की राष्ट्रीय मौद्रीकरण योजना की घोषणा की थी, जिसके बाद से मोदी सरकार विपक्ष के निशाने पर आ गई है। Rahul Gandhi ने इस योजना को देश की 70 सालों की पूंजी बेचने का अभियान करार दे डाला है और अब Congress के बड़े नेता सभी राजधानियों में Press Conference कर मोदी सरकार को घेरेंगे। इसके बाद Congress देशव्यापी विरोध प्रदर्शन भी कर सकती है। सिर्फ Press Conference ही नहीं, Congress ने हैशटैग इंडिया ऑन सेल के नाम से सोशल मीडिया पर कैंपेन भी चलाया है। Congress का ये भी कहना है कि पीएम मोदी सिर्फ अपने उद्योगपति दोस्तों के खजाने भरना चाहते हैं, उनका मकसद सिर्फ अपने मित्रों को लाभ पहुंचाना है, देश की संपत्ति सुरक्षित हाथों में नहीं है। इन्हीं सब मुद्दों को लेकर अब Congress ने पूरे देश में Press Conference करने का ऐलान किया है, जिसकी शुरुआत आज से हो चुकी है और आज बेंगलुरु में सचिन पायलट Press Conference कर रहे हैं। इसके अलावा मुंबई में पी चिदम्बरम, लखनऊ में भूपेश बघेल, हैदराबाद में मल्लिकार्जुन खड़गे, पटना में दिग्विजय सिंह, कोलकाता में सलमान खुर्शीद, गुवाहाटी में मुकुल वासनिक, जयपुर में राजीव शुक्ला, भोपाल में भरत सोलंकी, रायपुर में अजय माकन, श्रीनगर में शशि थरूर और कोच्चि में मिलिंद देवड़ा Press Conference करेंगे। Congress ने पूरी तरह से मोदी सरकार के खिलाफ घेराबंदी कर दी है। अब ये घेराबंदी कितनी सफल होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, लेकिन इस घेराबंदी से एक बात तो तय है कि मोदी सरकार अब फंस गई है। db live ki report.